जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल, माँ भगवती जगत जननी आद्यशक्ति भवानी, सभी को सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे, यश दे, कीर्ति दे और मान सम्मान दे। आज आपके प्रश्न और हमारे उत्तर रहेंगे। कोई भी कार्य प्रारंभ करने के पहले हमें अपने देवताओं को, देवियों को अवश्य नमन करना चाहिए, उसके बाद कार्य प्रारंभ करना चाहिए। ओम श्रीमन महागणाधिपते नमः, ओम उमा महेश्वराभ्यो नमः, ओम शची पुरंदराभ्यो नमः, ओम वाणी हिरण्यगर्भाभ्यो नमः, ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः, ओम कुल देवताय नमः, ओम इष्ट देवताभ्यो नमः, ओम ग्राम देवताभ्यो नमः, ओम स्थान देवताभ्यो नमः, ओम स्थापित देवताभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो तीर्थेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ऋषिभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो सिद्धाय नमः, ओम नवग्रह देवताभ्यो नमः, ओम वास्तु देवताभ्यो नमः, ओम गुरुभ्यो नमः, ओम मातपितचन कमलेभ्यो नमः, ओम पितरेभ्यो नमः, ओम ह्रीं चतुष्षष्टि योगिनी देवेभ्यो नमः, ओम ह्रीं षोडश मातृका देवेभ्यो नमः, ओम ह्रीं सप्तघत मातृका देवेभ्यो नमः, ओम सप्तसागरेभ्यो नमः, ओम सप्तऋषिभ्यो नमः, ओम सप्तनदीभ्यो नमः, ओम छम क्षेत्रपालाय नमः, ओम बम भैरवाय नमः, क्रीं कालिकाय नमः, हम हनुमते नमः, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः, ओम ब्रह्मणे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम महेश्वराय नमः, ओम रुद्राय नमः, ओम ईश्वराय नमः, ओम सदाशिवाय नमः, ओम परम शिवाय नमो नमः। जो मनुष्य इन चालीस नाम का उच्चारण कोई भी पूजा करने के पहले जप करता है, पाठ करता है, तो स्थान के देवी देवताओं के साथ साथ कुल देवता और अन्य ब्रह्मांड में विचरण करने वाले सभी देवी देवताओं की कृपा प्राप्त होती है।
तो इनको सर्वप्रथम याद करें, उसके बाद कोई भी कार्य प्रारंभ करना चाहिए। नियम यह कहता है कि कोई भी कार्य प्रारंभ करे, उसके पहले मनुष्य को ईश्वर के आगे सिर झुका करके कार्य प्रारंभ करना चाहिए, जिससे उस कार्य के सफल होने की संभावना बढ़ जाती है। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यम राम राम वरानने। केवल आपने दो बार राम राम शब्द बोल लिया, यानी कि आपने एक हज़ार नाम के बराबर राम राम शब्द है। इसलिए किसी शव को शमशान ले जाते समय भी राम राम शब्द को बोला जाता है। इसलिए किसी से भी मुलाकात करें तो हेलो हाय के बजाय राम राम शब्द को बोलना चाहिए। इससे आपके पापों का भी नाश होगा और पाप का नाश होने पर निश्चित तौर से सुख की प्राप्ति होती है और जब सुख मिलता है तो आनंद की प्राप्ति भी होती है। अब हमारे सामने एक प्रश्न आया है। प्रश्न यह है कि आजकल मैं बहुत परेशान हूँ। दैनिक पूजा जो मैं करता था वो पूजा मेरी छूट गई है और जब भी कोई कार्य करने की सोचता हूँ तो शरीर भारी हो जाता है। इस कारण मैं आर्थिक संकटों से घिर गया हूँ क्योंकि पैसे नहीं कमा पा रहा हूँ। इसका क्या कारण है और ये सब क्यों हो रहा है? तो ये महाजिन महाशय ने ये प्रश्न किया है। आजकल परेशान हूँ, इसका अर्थ यह होता है कि उसके सामने कष्ट ही कष्ट नजर आ रहे हैं। कोई भी काम करने जाते हैं तो कष्ट की उत्पत्ति हो रही है।
दैनिक रूटीन में जो मैं कमाई करता था वो कमाई भी नहीं कर पा रहा हूँ। और कमाई करने की सोचता हूँ तो सिर भारी हो जाता है, कंधे पर दर्द आ जाता है। इस कारण से मैं आर्थिक संकट से जूझने लग गया हूँ। तो सर्वप्रथम मनुष्य को जब भी कष्ट आते हैं तो अपनी जन्म पत्रिका चार, कम से कम चार ज्योतिषाचार्य के पास जाकर के दिखाना चाहिए। और चारों के अलग अलग विचार लेकर के अपना निर्णय लेना चाहिए कि वास्तव में मेरे ग्रह नक्षत्रों की वजह से कष्ट आ रहा है या कोई ऊपरी बाधा, तंत्र बाधा, नज़र दोष की वजह से यह चीज़ आ रही है। तो मनुष्य को जब भी इस प्रकार का कष्ट आ जाए, परेशानी दिन पर दिन बढ़ती जाए, कार्य करने का विचार मन में आते से ही शारीरिक में, शरीर में कहीं न कहीं दर्द होना प्रारंभ हो जाए, विशेष तौर से नाभि के नीचे दर्द होना प्रारंभ हो जाए, या फिर कंधे के ऊपर या सिर दर्द होना चालू हो जाए तो समझ जाना चाहिए कि ऊपरी बाधा का काम होता है। यदि मनुष्य को बुरे बुरे सपने आने लग जाए, कभी भी, चाहे दिन में सपने आते हो या शाम को आते हो या रात को आते, जब सोते हैं तब सपने आते हो तो समझ जाना चाहिए कि कहीं न कहीं पे ऊपरी बाधा लग गई है। मनुष्य का यदि रोज़ाना कंधे भारी होने लग जाए, कोई विचार निर्णय ले रहे हैं उस समय पे गर्दन में दर्द होने लग जाए, और वो विचार जब हम त्याग देते हैं कोई भी कार्य करने का, उसके बाद फिर से हमारा, हम नॉर्मल हो जाते हैं, तो समझ जाना चाहिए ऊपरी बाधा लग गई है। या फिर किसी मनुष्य को, हमारे यहाँ सात वार होते हैं, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। इन दिनों में किसी भी एक दिन घर के अंदर यदि लड़ाई झगड़ा होने लग जाए, किसी पर्टिकुलर एक दिन ही झगड़ा होता हो, या तो शनिवार के दिन या रविवार के दिन या कोई भी दिन, तो उस वार के जो देवता होते हैं उसका भी आपके ऊपर दोष है। यानी ये दोष ज्योतिषी दोष कहलाता है।
आपके पिछले जन्म के कर्म के अनुसार इस जन्म में मनुष्य को कष्ट की प्राप्ति होती है। तो जो महाशय जी ने प्रश्न किया उसका उत्तर यह है, प्रश्न भी बता देता हूँ एक बार और शार्ट में। उनका कहना है कि मैं आजकल बहुत परेशान हो गया हूँ, दैनिक कार्य भी नहीं कर पाता हूँ और जब कोई भी कार्य करने की सोचता हूँ तो शरीर भारी हो जाता है, इस कारण मैं आर्थिक संकट से जूझ रहा हूँ, इसका कारण क्या है और ऐसा क्यों होता है? तो इन सब का कारण है, पहला कारण तो यह कि आप अपने पिछले जन्म के कर्मों को देखिए। इसके लिए ज्योतिषी से पूछिए कि वर्तमान में किसकी महादशा चल रही है, अंतरदशा किसकी चल रही है और प्रत्यंतर दशा किसकी चल रही है। तीन दशा के बारे में आपको बात करना है और तीनों दशा की रिजल्ट के बारे में आपको पता करना है। दूसरी बात है कि यदि आपको अपने शरीर में कोई बीमारी नहीं होते हुए भी यदि कहीं पर अलग अलग जगह दर्द रहता हो, मेडिकल रिपोर्टों में कुछ नहीं आता हो तो समझ जाना चाहिए कि कहीं न कहीं ऊपरी बाधा लग चुकी है। कोई जादू टोना हो गया है, कोई काला जादू हो गया है, कोई नजर दोष हो गया है। तो ये दो कारणों की वजह से या तो पिछले जन्म के कर्म के अनुसार ग्रह नक्षत्रों का दोष होता है या फिर ऊपरी बाधा, तंत्र बाधा, काला जादू की वजह से मनुष्य को इस प्रकार की परेशानी होती है। तो इसके लिए आपको इन दोनों के अलग अलग डॉक्टर होते हैं। <clears throat> ज्योतिष आचार्य के पास जाना चाहिए। एक ज्योतिषी कुछ बोलेगा, दूसरा कुछ बोलेगा, तीसरा कुछ बोलेगा, चौथा कुछ बोलेगा। तीन चार ज्योतिषियों से इस संबंध में चर्चा करें। प्रीवियस ज्योतिषी ने क्या बताया ये उसको बताने की जरूरत नहीं है। सबसे अलग अलग व्यू लें, अलग अलग विचार लें और फिर स्वयं रिजल्ट निकालें कि वास्तव में मुझे क्या करना है। मनुष्य को ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके <clears throat> अपने इष्ट देवता, कुल देवता, उनसे संबंधित पूजन अर्चन करना चाहिए। हो सकता है मनुष्य ने अपने कुल देवी देवता की पूजा नहीं की हो, उसकी वजह से भी यह समस्या उत्पन्न होती है। यदि मनुष्य अपने कुल देवी देवता की पूजा भी करता है तो घर के अंदर मासिक धर्म यानी एमसी पीरियड की अवस्था में यदि स्त्रियाँ भोजन बनाती है तो उस वजह से भी यह इस प्रकार की परेशानी उत्पन्न होती है, शरीर भारी हो जाना और कोई कार्य करने की सोचते हैं तो बीमार हो जाना।
तो उस चीज को भी ठीक करने का प्रयास करें कि मासिक धर्म रहते हुए किसी भी स्त्री से घर में झाड़ू पोंछा नहीं लगाना चाहिए और कपड़े नहीं धुलवाना चाहिए और किचन में बिल्कुल भी नहीं जाने देना चाहिए। उस स्त्री को अलग से सेपरेट बिस्तर पर सुलाना चाहिए। पुरुष को उस स्त्री के साथ सोना भी नहीं चाहिए। यह विशेष कारण है जिस वजह से आर्थिक कष्ट भी उत्पन्न होते हैं और जब कोई कार्य करने का सोचते हैं तो शरीर भारी हो जाता है। अब आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप इन चीजों का पालन करते हैं या नहीं करते हैं। आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर हो, पहला मंदिर, दूसरा मंदिर, जो घर के एक किलोमीटर या आधा किलोमीटर के दायरे में आता हो, उस मंदिर पे जाकर के आटे के ग्यारह दीपक एक निश्चित समय पे निश्चित स्थान पर लगाना प्रारंभ कर दें, तो निश्चित तौर से आपके जीवन में ये जो कष्ट आई है, ये कष्ट का पता भी चल जाएगा कि किस वजह से आई है और इसका उपाय भी आपके सामने उपस्थित होगा। जय माता दी, जय मां कामाख्या।